हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Chem Course के इस यूट्यूब चैनल में। और हम पढ़ रहे हैं एनालिटिकल केमिस्ट्री की एक बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट जिसका नाम है chromatography. और chromatography में आज हमारा होने वाला है लेक्चर नंबर थर्ड। और इस लेक्चर में आज हम सबसे एक इंपॉर्टेंट chromatography का टाइप पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है thin layer chromatography. Thin layer chromatography में हम आज के इस वीडियो लेक्चर में क्या पढ़ने वाले हैं, अगर उसकी हम बात करें तो आज हम समझेंगे कि Thin Layer Chromatography क्या होती है, Thin Layer Chromatography किस Principle पर आधारित होती है और इस chromatography को परफॉर्म करने के लिए या ये जो Thin Layer Chromatography का प्रैक्टिकल परफॉर्म करने के लिए हमें कौन-कौन से मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी और इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म करने के लिए हमें किन स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा। और हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे कि ये जो Thin Layer Chromatography होते हैं इसके क्या एप्लीकेशंस होते हैं, क्या एडवांटेज होते हैं और क्या ड्रॉबैक या लिमिटेशन होते हैं। तो चलिए हम लेक्चर को शुरू करते हैं और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ते हैं कि Thin Layer Chromatography क्या होती है। तो दोस्तों, हम लास्ट लेक्चर में एक chromatography का टाइप पढ़ चुके हैं जिसका नाम था पेपर chromatography. अगर आपने वो वीडियो लेक्चर नहीं देखा हो तो वो वीडियो लेक्चर आप देख लीजिए, क्योंकि वो जो वीडियो लेक्चर है आपका पेपर chromatography वाला, वो पेपर chromatography की जो प्रोसेस हमने पढ़ी है और जो पेपर chromatography की जो <clears throat> परफॉर्म करने की जो स्टेप्स होती है, प्रैक्टिकल स्टेप्स जो होती है, वो कहीं ना कहीं मैच करने वाली है Thin Layer Chromatography के साथ। यानी कि ये जो पेपर chromatography है और ये जो Thin Layer Chromatography है, इनकी जो प्रैक्टिकल की जो स्टेप्स होती है वो लगभग लगभग सिमिलर होती है। कुछ चीज़ों में डिफरेंस है पेपर chromatography और Thin Layer Chromatography में, वो भी हम आज समझ लेंगे। तो क्या होती है Thin Layer Chromatography, उसकी पहले हम बात करें तो देखो नाम से स्पष्ट है थिन लेयर, यानी कि हमें किसी चीज़ की थिन लेयर मिलने वाली है, किस चीज़ की थिन लेयर हम यूज़ करने वाले हैं इस chromatography में, उसकी हम बात करेंगे। तो ये जो Thin Layer Chromatography है इसमें हमें किसी भी सब्सटेंस, किसी भी कंपाउंड या किसी भी मिक्सचर्स का सेपरेशन और आइडेंटिफिकेशन करने के लिए जो हमें स्टेशनरी फेस, मोबाइल फेस और हमें जो मटेरियल वगैरह जो यूज़ करने को ज़रूरत लगेगी उनकी हम बात कर लेते हैं। तो ये जो हमें थिन लेयर जो मिलने वाली है, ये थिन लेयर होती है एक ग्लास की प्लेट। जो हम इसे थिन लेयर इसीलिए हम इसे बोलते हैं कि हम जो थिन लेयर जो यूज़ करते हैं ये होती है एक ग्लास की plate. Glass plate as a thin layer हम यूज करते हैं। और इस ग्लास की प्लेट जो होती है, अब ये जो ग्लास की प्लेट होती है ये अपने प्रैक्टिकल के हिसाब से या हम जिस क्वांटिटी में हमारी chromatography परफॉर्म कर रहे हैं ये डिफरेंट डिफरेंट प्रैक्टिकल के हिसाब से इसका साइज भी डिफरेंट डिफरेंट होता है। ये तीन चार साइज में आती है। जनरली आप जब इस प्रैक्टिकल को अपने कॉलेज में परफॉर्म करोगे, अपनी लैब में जब परफॉर्म करोगे तो वहाँ हम कम क्वांटिटी पर परफॉर्म करते हैं, हमें सिर्फ एक रिजल्ट से मतलब होता है। अगर आप कॉलेज में कर रहे हो, अगर आप इंडस्ट्रियल लेवल पर कर रहे हो वो बात अलग है। तो आप जब इस कॉलेज में जब परफॉर्म करोगे और ये जो ग्लास की प्लेट रहेगी, ये ग्लास की प्लेट या जिसे हम थिन लेयर प्लेट बोलते हैं, ये जो ग्लास की प्लेट रहेगी ये जनरली आप छोटी प्लेट यूज़ करते हो, क्वार्टर प्लेट होती है ये ग्लास की।
ठीक है, इस प्लेट के वजह से ही हम इस chromatography को क्या बोलते हैं, Thin Layer Chromatography. बहुत पतली ग्लास की प्लेट होती है। अब इस प्लेट का हम कहाँ यूज करने वाले हैं, इस प्लेट का हमें क्या यूज होने वाला है, उसकी हम बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो Thin Layer Chromatography है ये किस Principle पर आधारित होती है। तो ये जो Thin Layer Chromatography है ये जनरली एड्सॉर्प्शन Principle पर आधारित होती है। एड्सॉर्प्शन Principle पर आधारित होती है। क्या होता है एड्सॉर्प्शन Principle, ये हम फर्स्ट लेक्चर में पढ़ चुके हैं जब हमने chromatography का इंट्रोडक्शन पढ़ा था, हमने टाइप्स ऑफ Principle या chromatography के Principle पढ़े थे, वहां हम पढ़ चुके हैं एड्सॉर्प्शन Principle क्या होता है। तो एड्सॉर्प्शन Principle क्या होता है ब्रीफ में आप एक बार और समझ लीजिए अगर किसी ने नहीं पढ़ा हो तो। एड्सॉर्प्शन का मतलब होता है कि किसी सॉलिड की सरफेस पर, किसी सॉलिड की सरफेस पर किसी लिक्विड या गैसेस, पार्टिकल्स या मॉलिक्यूल्स का एड्सॉर्ब होना या चिपक जाना एड्सॉर्प्शन कहलाता है। और यहाँ पर ये जो chromatography होने वाली है Thin Layer Chromatography, ये एड्सॉर्प्शन Principle पर आधारित होती है। अब कई बार बुक्स में लिखा होता है कि ये जो Thin Layer Chromatography होती है ये एड्सॉर्प्शन Principle और पार्टीशन या डिस्ट्रीब्यूशन Principle दोनों पर आधारित होती है। तो ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए लिखा होता है बुक में जनरली, मतलब मेन अगर इसका हम मेन Principle देखें तो वो एड्सॉर्प्शन Principle होता है, लेकिन कई बार बुक में ऐसा लिखा होता है कि ये जो Thin Layer Chromatography है ये पार्टीशन Principle पर भी आधारित होती है। क्यों पार्टीशन Principle पर भी आधारित होती है? तो ये कहीं ना कहीं पेपर chromatography से मैच करती है। इसकी जो प्रोसेस की स्टेप होती है वो पेपर chromatography से मैच करती है, या हम ये बोल सकते हैं कि इसमें जो प्रक्रिया हम करने वाले हैं वो पेपर chromatography से मैच करती है। और कहीं ना कहीं इसका जो हम यहाँ पर भी जिस तरह से हमने पेपर chromatography में एक स्टेशनरी फेस को हमने हमारी मोबाइल फेस में डीप किया था और मोबाइल फेस जो थी हमारे सोलवेंट थे वो ऊपर रन किए थे स्टेशनरी फेस के थ्रू, वैसा सेम यहाँ पर भी होने वाला है। इसलिए कई बार बुक में लिखा होता है कि ये जो Thin Layer Chromatography ये एड्सॉर्प्शन और पार्टीशन दोनों Principle पर आधारित होती है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें हमें मटेरियल की क्या-क्या रिक्वायरमेंट लगने वाली है। तो मटेरियल रिक्वायरमेंट में हमें सबसे पहले तो जो यहाँ पे लगने वाला है वो हमें लगने वाली है TLC प्लेट। TLC प्लेट यानी कि जो हम ग्लास की प्लेट यूज कर रहे हैं, जो थिन लेयर प्लेट यूज कर रहे हैं, ये इस प्लेट का सिलेक्शन करने के लिए आपको किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है कि ये जो आप ग्लास की प्लेट ले रहे हो ये केमिकली इनर्ट होनी चाहिए, क्योंकि जब भी हम इसे डीप करेंगे सोलवेंट के अंदर या इसके ऊपर, इस प्लेट के ऊपर हम एक कोट भी करेंगे, इसमें हम सिलिका जेल या हम इसमें एल्यूमिनियम ऑक्साइड का कोटेड करते हैं, वो किस तरह से करेंगे वो हम प्रोसीजर में और आगे समझेंगे। तो ये केमिकली इनर्ट होनी चाहिए। ये मतलब कि आप जब इसे कोटेड करोगे तो ये सिलिका जेल और एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो होता है उससे रिएक्ट नहीं करना चाहिए। तो ये आप ध्यान रखना जब भी आप TLC प्लेट सिलेक्ट करें, TLC प्लेट ले तब। इसका साइज तो हम डिपेंड करता है कि आप प्रैक्टिकल कितनी क्वांटिटी में कर रहे हो और आपको किस इंडस्ट्री में परफॉर्म करना है या आपके कॉलेज में या सिर्फ एक रिजल्ट पर्पज से परफॉर्म करना है, तो वो साइज पर डिपेंड करता है। ठीक है, इसके बाद में यहाँ आती है TLC स्टेशनरी फेस, यानी Thin Layer Chromatography में जो स्टेशनरी फेस होता है, एसपी मतलब स्टेशनरी फेस। स्टेशनरी फेस आप क्या लेते हो, तो स्टेशनरी फेस में हम क्या करते हैं कि स्टेशनरी फेस में हम generally silica gel, silica gel या एल्यूमिना ऑक्साइड, एल्यूमिना ऑक्साइड की हम स्लरी बनाते हैं, या तो सिलिका जेल या एल्यूमिना ऑक्साइड की हम स्लरी बनाते हैं। और इस स्लरी को हम क्या करते हैं कि इस प्लेट के ऊपर, ये जो हमारी प्लेट है, हमने ग्लास प्लेट ली है, इस प्लेट के ऊपर कोटेड करते हैं, इस प्लेट के ऊपर अप्लाई कर देते हैं। और ये जो अप्लाई आप करोगे, या तो आप जब सिलिका जेल या एल्यूमिना ऑक्साइड को जब आप अप्लाई करोगे इसके ऊपर, तो ये अप्लाई करने पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको जब आपने कोटेड किया तो वो कोटेड यूनिफॉर्म होना चाहिए, मतलब कि ये सिलिका जेल जब इसके ऊपर आप पोतोगे या अप्लाई करोगे तो वो यूनिफॉर्मली होनी चाहिए, उसकी जो मोटाई होनी चाहिए, जो थिकनेस होनी चाहिए, वो पूरी प्लेट पर सेम होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्लेट पर एक जगह सिलिका जेल बहुत ज़्यादा लग गया, एक जगह बिल्कुल सिलिका जेल नहीं लगा। उसकी जो कोटिंग हुई है वो बिल्कुल एक यूनिफॉर्म लेयर में होना चाहिए। तो आपकी जो स्टेशनरी फेस यहाँ पर होने वाली है वो क्या होने वाली है, कोटेड। जो ये आपकी प्लेट है, ग्लास प्लेट पर सिलिका जेल या ऑक्साइड कोटेड होती है। इसके बाद में आता है आपका TLC mobile phase. TLC mobile phase में हम क्या करते हैं, जिस तरह हमने पेपर क्रोमेटोग्राफी में सॉल्वेंट बनाया था, जिस तरह हमने पेपर क्रोमेटोग्राफी में सॉल्वेंट लिए थे, डिफरेंट डिफरेंट सॉल्वेंट भी आप ले सकते हो और या आप प्योर सॉल्वेंट भी यूज कर सकते हो। वो डिपेंड किस पर करेगा कि आपको किस मिक्सचर का आइडेंटिफिकेशन करना है, किस मिक्सचर का आपको सेपरेशन करना है, वो उसके ऊपर डिपेंड करती है आपकी मोबाइल फेस। तो मोबाइल फेस में आप सॉल्वेंट लेते हो और ये जो सॉल्वेंट होते हैं, ये सॉल्वेंट या तो प्योर कोई एक सॉल्वेंट भी हो सकता है, प्योर सॉल्वेंट भी हो सकता है, या नंबर ऑफ सॉल्वेंट का मिक्सचर भी हो सकता है, नंबर ऑफ सॉल्वेंट का मिक्सचर भी हो सकता है। अब एक चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि आप जो सॉल्वेंट ले रहे हो एज अ मोबाइल फेस, ये सॉल्वेंट आपका जो मिक्सचर है जिसका आप डिटेक्शन करना है, उस मिक्सचर के साथ या उस जिसका आपको आइडेंटिफिकेशन करना है उसके साथ कोई केमिकल रिएक्शन नहीं करना चाहिए आपकी मोबाइल फेस। प्लस आपकी जो मोबाइल फेस है वो आपकी ये जो स्टेशनरी फेस है सिलिका जेल या एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इसके साथ भी कोई केमिकल रिएक्शन नहीं करना चाहिए। अगर इन्होंने इसके साथ रिएक्शन कर ली आपकी मोबाइल फेस ने आपकी स्टेशनरी फेस के साथ, तो आपको रिजल्ट एक्यूरेसी के साथ नहीं मिलेंगे, हो सकता है आपको रिजल्ट ही ना मिले। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में आता है आपका TLC चैम्बर। TLC चैम्बर क्या होता है, जिस तरह हमने पेपर क्रोमेटोग्राफी में एक फ्लास्क लिया था, जिस फ्लास्क में हमें इस प्लेट को डीप करना है, उसे हम बोलते हैं TLC चेंबर या Thin Layer Chromatography चेंबर। इस चेंबर को सिलेक्ट करने से पहले आपको क्या ध्यान में रखना है कि ये भी चेंबर की जो वॉल होती है, ये जो चेंबर का मटेरियल होता है, ये भी केमिकली इनर्ट होना चाहिए। इस चेंबर की वॉल का, इस चेंबर के मटेरियल का आपकी जो मोबाइल फेस है और आपकी जो स्टेशनरी फेस है उसके साथ कोई रिएक्शन ये चेंबर नहीं करना चाहिए। प्लस इस चेम्बर की जो वॉल है उसे आपको अच्छी तरह से इस चेम्बर में आपको मोबाइल फेस का जो सोलवेंट है वो डालने से पहले इस वॉल, इस चेम्बर की वॉल को अच्छी तरह से साफ कर लेना है। और इस चेम्बर में आपको क्या ध्यान रखना है कि अदर कोई दूसरे केमिकल का कंटामिनेशन नहीं होना चाहिए। इसके बाद में आता है आपका विजुअलाइजर या डिटेक्टर। क्यों ज़रूरत पड़ती है विजुअलाइजर या डिटेक्टर की हमें? तो विजुअलाइजर और डिटेक्टर की हमें ज़रूरत पड़ती है कि जब हम हमारा प्रैक्टिकल परफॉर्म हो जाएगा और हम जब इस प्लेट को इस चेम्बर से बाहर निकाल लेंगे तो और हमें जो हमारे सब्सटेंस थे या जो हमारे कंपोनेंट्स थे उनने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी, उनकी आर एफ वैल्यू कहाँ तक पहुँची। अभी ये चीज़ें हो सकता है आपको समझ में नहीं आ रही हो, डिस्टेंस कहाँ तक क्या होती, कि, किस तरह से ट्रेवल करती। मतलब कि आपको प्रैक्टिकल परफॉर्म होने के बाद में इस चैम्बर के अंदर से जब ये आप ग्लास प्लेट या आपकी स्टेशनरी फेस को निकाल लोगे, क्रोमेटोग्राम बोलते हैं हम ये पूरी प्रोसेस होने के बाद में इसे, तो उस क्रोमेटोग्राम पर आपको देखना पड़ेगा कि कौन से कंपाउंड ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी। तो वो कई बार नहीं दिखता है। कई बार तो ऐसा होता है कि कोई तो कोई कुछ कंपाउंड तो डायरेक्टली आपको दिख जाते हैं, लेकिन कई बार आपको नहीं दिखते हैं तो उन्हें आपको कलराइज करने की ज़रूरत होती है। तो ये जो विजुअलाइजर या डिटेक्टर जो होते हैं ये हम यूज़ करते हैं। विजुअलाइजर या डिटेक्टर में हम क्या यूज़ करते हैं? हम यूज़ करते हैं नीनहाइड्रीन का, नीनहाइड्रीन यूज़ करते हैं हम, आयोडीन यूज़ करते हैं हम, और क्या यूज़ करते हैं हम, के एम एन ओ फोर यूज़ करते हैं हम, के एम एन ओ फोर यूज़ करते हैं हम। ये डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड के लिए हम यूज़ करते हैं। नीनहाइड्रीन हम किसके लिए यूज़ करते हैं? नीनहाइड्रीन को हम कहाँ पे यूज़ करते हैं? नीनहाइड्रीन हम एमिनो एसिड में यूज़ करते हैं, एमिनो एसिड्स के लिए। आयोडीन का यूज़ हम किसके लिए करते हैं? तो आयोडीन का यूज़ हम करते हैं कार्बोहाइड्रेट्स के लिए। और के एम एन ओ फोर का यूज़ हम किसके लिए करते हैं? के एम एन ओ फोर का यूज़ हम generally as a detector organic compound के लिए करते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गए हमारे मटेरियल जिन जिन की हमें रिक्वायरमेंट लगने वाली है। हमें किन किन की ज़रूरत लगेगी? हमें TLC प्लेट की लगेगी जो ग्लास की होती है, stationary phase stationary phase as a silica, या हम एल्यूमिनियम ऑक्साइड ले लेते हैं। हमारी मोबाइल फेज में हम प्योर मिक्सचर भी ले सकते हैं और हम प्योर सोलवेंट भी ले सकते हैं, या किसी दो या दो से ज़्यादा सोलवेंट का मिक्सचर भी ले सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि हमारा कंपाउंड क्या है, हमें किस चीज़ का एनालिसिस करना है। TLC चेम्बर हम ये ग्लास का एक बड़ा सा बीकर ले लेते हैं, ठीक है, इसके बाद में हम विजुअलाइजर एज ए डिटेक्टर ले लेते हैं, निनहाइड्रिन ले सकते हैं, इसमें आयोडीन ले सकते हैं हम, या इसमें के एम एन ओ फोर ले सकते हैं। इसके बाद में आती है स्टेप्स ऑफ प्रोसीजर कि अब हमें ये जो प्रैक्टिकल परफॉर्म करना है Thin Layer Chromatography का, इसकी क्या स्टेप्स होती है। तो क्या-क्या स्टेप्स होती है हमें Thin Layer Chromatography परफॉर्म करने के लिए। तो सबसे पहले तो हमें हमारी स्टेशनरी फेस की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। स्टेशनरी फेस हमें किस तरह से प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, तो देखिए क्या करेंगे हम स्टेशनरी फेस का प्रिपरेशन करने के लिए कि हमें कोई ग्लास की ये जो हमारी TLC प्लेट है, ये ग्लास की प्लेट हमने सिलेक्ट कर ली। सबसे पहले ग्लास की ये प्लेट सिलेक्ट करने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है कि ये केमिकली इनर्ट होनी चाहिए और इसके साइज का आपको पता होना चाहिए, या आपको ये पता होना चाहिए कि हमें किस साइज की प्लेट सूटेबल रहेगी। अब एक चीज़ होती है कि ये जो आपने ये अप्लाई किया है इसके ऊपर सिलिका जेल या एल्यूमिना ऑक्साइड, ये जो प्लेट होती है कई बार ये प्लेट रेडीमेड भी यूज़ करते हैं। इसलिए रेडीमेड यूज़ करते हैं क्योंकि जब आप प्रैक्टिकल परफॉर्म करते हो और इस पर जो ये आप आपकी स्लरी सिलिका जेल और आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो भी अप्लाई कर रहे हो आप, वो कई बार आपका इतना यूनिफॉर्म नहीं हो पाता, इतना परफेक्टली नहीं हो पाता, इसकी वजह से आपका प्रैक्टिकल में एक्यूरेसी नहीं आती। तो इसलिए वो बनी बनाई प्लेट दे देते हैं, रेडीमेड आपको प्लेट दे देते हैं, या, या आप बोल सकते हो कि आपको रेडीमेड स्टेशनरी फेस दे देते हैं। ठीक है, और इसके बाद में क्या होता है, रेडीमेड स्टेशनरी फेस लेने के बाद में आपको क्या करना है कि ये जो प्लेट है आपकी, इस प्लेट पर आपको 2 सेंटीमीटर डिस्टेंस से, इसकी एक एजेस से 2 सेंटीमीटर डिस्टेंस से आपको पेंसिल से एक थिक लाइन खींचनी है। थिक लाइन खींचने के बाद में आपको क्या करना है कि आपका जो भी मिक्सचर है, जिस मिक्सचर का आपको एनालिसिस करना है, जिस मिक्सचर का आपको एनालिसिस करना है, उस मिक्सचर का, मान लो आपको 2 या 2 से ज़्यादा कोई मिक्सचर दिए गए हो, तो इन मिक्सचर को आपको माइक्रोपिपेट की मदद से, माइक्रोपिपेट की मदद से, माइक्रोपिपेट की मदद से इन मिक्सचर से एक एक ड्रॉप यहाँ पर अप्लाई कर देना है। ये जब आप ड्रॉप अप्लाई करो तो एक बात का आपको ध्यान रखना है कि ये जो ड्रॉप आप जिस तरह से माइक्रोपिपेट से अप्लाई कर रहे हो, वो माइक्रोपिपेट हर बार अलग-अलग लेना है आपको। जितने सैंपल दिए गए हैं उतनी माइक्रोपिपेट अलग-अलग यूज़ करना है। ऐसा नहीं करना कि इस सैंपल में भी ये माइक्रोपिपेट डिप करी और फिर अगेन उसी माइक्रोपिपेट से अपना अगला सैंपल अप्लाई कर दिया, ऐसा नहीं करना। हर बार आपको माइक्रोपिपेट अलग-अलग यूज़ करनी है और ये आपको इस तरह से तीनों सैंपल अप्लाई कर देना है। जितने भी आपको सैंपल दिए गए हों वो आपने अप्लाई कर दिए, आपकी प्लेट तैयार हो गई। अच्छा, एक चीज़ का और आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको रेडीमेड प्लेट नहीं मिली है, यानी कि आपने अपनी जो प्लेट है या आपने अपनी स्टेशनरी फेस अगर खुद से प्रिपेयर करी है, तो उसमें आपको एक चीज़ का ध्यान ये रखना है कि जो आपने ये जेल या स्लरी इसके ऊपर अप्लाई किया है, ये अप्लाई करने के बाद में इसको आपको कुछ देर के लिए पूरी तरह से रखना है, कुछ देर बाद इस पर आपको ये कंपाउंड या आपका जो मिक्सचर है वो अप्लाई करना है, क्योंकि गीली प्लेट पर तो आप अप्लाई नहीं कर सकें, सकते ना, क्योंकि अगर मान लो आपने सिलिका जेल अप्लाई किया और आपने ऐसे कैसे उसको सुखाने से पहले ही प्रैक्टिकल करने के लिए लेकर आ गए, तो हो सकता है कि आप जब इसे रखें तो हो सकता है कि आपकी जो जेल थी वो जेल आपकी नीचे आने लग जाए ग्रेविटी की वजह से। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप स्टेशनरी फेस ये तैयार कर रहे हो तो उसे पहले कंप्लीट कर लें, उसे अच्छी तरह से सूख जाने दे, उसके बाद में ही आपको अपना सैंपल इसके ऊपर अप्लाई करना है। ठीक है, आपने इतना कर लिया। उसके बाद में आपको क्या करना है कि आपने जो सॉल्वेंट बनाया है, आपने जो सॉल्वेंट बनाया है, ये सॉल्वेंट आपको, ये सॉल्वेंट आपको यूज़ करने के, यूज़ करने के लगभग वन आवर पहले, एक घंटे पहले यूज़ करने के, यानी कि इस प्लेट को इसमें डीप करने से पहले एक घंटे पहले से इस आपके जो TLC चेम्बर है उसमें डाल देना। आपकी जो ये मोबाइल फेस होने वाली है, सोलवेंट क्या आपकी मोबाइल फेस है, तो इस मोबाइल फेस को इस बीकर के अंदर या इस चेम्बर के अंदर पहले से डाल देना। ऐसा क्यों करना है? ऐसा इसलिए करना है क्योंकि अगर आपका सोलवेंट या आपकी जो मोबाइल फेस थी, ये डिफरेंट डिफरेंट सोलवेंट होते हैं इसमें, वो डिफरेंट डिफरेंट सोलवेंट का वोलेटाइल नेचर, वाष्पीकृत होने का टाइम अलग-अलग होता है। अगर आपने उसी टाइम डाला और उसी टाइम इसको, इस प्लेट को या स्टेशनरी फेस को इसमें डिप कर दिया, तो क्या होता है कि सोलवेंट अलग-अलग डिस्टेंस पर ट्रेवल करेगा। इसमें जो इन्वायरमेंट था, इस बीकर या चैम्बर के अंदर का जो इन्वायरमेंट था वो सेम या यूनिफॉर्म इन्वायरमेंट नहीं हो पाएगा। तो आपको पहले एक घंटे पहले से इस बीकर के अंदर आपका सोलवेंट या मोबाइल फेस रख देना है और इस चैम्बर को ढक देना है। फिर जब आप इस प्लेट को या आपकी जो स्टेशनरी फेस है इसको इस चैम्बर में जब आप डीप करोगे, इस आपकी मोबाइल फेस, ये क्या हो गया आपकी मोबाइल फेस। जब आपकी मोबाइल फेस में आप आपकी स्टेशनरी फेस को डीप करोगे, अब आपकी ये स्टेशनरी फेस सैंपल लोडेड हो चुकी है, इस पर आपने सैंपल लोड कर दिया है, तो इस प्लेट को आप इसके अंदर डीप करोगे, इस प्लेट को आप इसके अंदर डीप करो। कितना डीप करना है इस प्लेट को? तो इस प्लेट को इतना डीप करना है कि ये जो आपने मार्क किया है या ये जो आपने सैंपल लोड किया है उसके लेवल से कम पर आपका सोलवेंट या आपकी मोबाइल फेस होनी चाहिए। क्यों कम होनी चाहिए? अगर आपने इसे, अगर आपने इसे ज़्यादा डीप कर दिया तो आपने जो सैंपल लोड किया था या जो आपने सैंपल अप्लाई किया था वो सैंपल इस आपकी जो मोबाइल फेस है इस मोबाइल फेस में चला जाएगा, फिर आपका रिजल्ट एक्यूरेसी से नहीं आएगा। तो आपको कितना डिप करना है इस ग्लास प्लेट को कि आपने जो मार्क किया है, सैंपल आपने लोड किया है, उससे आपकी लेवल नीचे रहे। तो मान लीजिए आपने यहाँ पर अगर ये सैंपल लोड किया है, मान लो कि आपने इस लेवल पर ये सैंपल लोड किया है, तो आपके सोलवेंट का लेवल कुछ यहाँ तक होना चाहिए, इससे नीचे होना चाहिए। फिर आप क्या करोगे, फिर आप इसको वापस से पैक करके रख दोगे, ढक करके रख दोगे। फिर क्या होगा, क्या होगा, इसमें आपके जो सोलवेंट थे या जो आपकी मोबाइल फेस थी, इस मोबाइल फेस के जो पार्टिकल्स रहेंगे या इस मोबाइल फेस का जो भी सोलवेंट रहेगा वो सोलवेंट कैपिलरी एक्शन के थ्रू, कैपिलरी एक्शन के थ्रू आपकी स्टेशनरी फेस पर ऊपर चढ़ने लगेगा, उसका मूवमेंट होना शुरू हो जाएगा। और लगभग एक घंटे के बाद में, एक घंटे के बाद में आप देखोगे कि आपका जो सोलवेंट था, सोलवेंट पूरी तरह से इस प्लेट के ऊपर आपकी स्टेशनरी फेस के ऊपर चढ़ गया है, स्टेशनरी फेस पर मूवमेंट कर लिया है। फिर आप क्या करोगे, इस प्लेट को बाहर निकालोगे। इस प्लेट को बाहर निकालने के बाद में इस प्लेट को आप ड्राई करोगे, इस प्लेट को आप ड्राई करोगे। ड्राई करने के लिए आप ऑन का यूज़ कर सकते हैं। ड्राई होने के बाद में आप देखोगे कि इस प्लेट पर आपके जो कंपाउंड्स थे या ये जो मोबाइल फेस ने जो इस पर मूवमेंट किया, ये मूवमेंट ठीक से दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। अगर आपको आपके कंपाउंड्स क्लियर ही नहीं दिखे तो आपको क्या करना है, ये डिटेक्टर या विजुअलाइजर का स्प्रे कर लेना है। स्प्रे कितना करना है, बहुत लाइट स्प्रे करना है, बहुत ज़्यादा स्प्रे नहीं करना है। स्प्रे करने के बाद में आप क्या करोगे कि आपको क्लियरिफाई हो जाएगा, आपको पूरी तरह से आपके कंपोनेंट का मूवमेंट और आपके सॉल्वेंट का मूवमेंट दिखने लग जाएगा। ये दिखने के बाद में आप क्या करोगे, आर एफ वैल्यू कैलकुलेट कर लोगे। आर एफ वैल्यू यानी कि रिटेंशन फैक्टर। क्या होता है आर एफ वैल्यू का formula, distance, distance travel by compound या सॉल्यूट। कंपाउंड जो आपने तीन कंपाउंड डिफरेंट डिफरेंट अप्लाई किए थे उनने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की, अपॉन में डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय सॉल्वेंट, आपकी जो मोबाइल फेस है उसने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी। तो आपको तीन कंपाउंड है, आपके तीन कंपाउंड ने मान लो, मान लो कि ये जो ग्रीन वाला कंपाउंड है इसने यहाँ तक डिस्टेंस ट्रेवल की, ये जो ब्लैक वाला कंपाउंड है इसने कुछ यहाँ तक डिस्टेंस ट्रेवल करी, और ये जो ब्लू वाला था, ये जो ब्लू वाला कंपाउंड था इसने कुछ यहाँ तक डिस्टेंस ट्रेवल करी, और आपका जो सॉल्वेंट था आपके सॉल्वेंट ने टोटल यहाँ तक डिस्टेंस ट्रेवल करी, और ये डिस्टेंस डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस होती है। तो मान लो कि आपका जो सॉल्वेंट था उस सॉल्वेंट ने कितनी डिस्टेंस, टोटल कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी, 10 सेंटीमीटर करी। ब्लू वाला जो आपका कंपाउंड था उसने मान लो 7 सेंटीमीटर करी, ब्लैक वाले ने आपकी 6 सेंटीमीटर करी, और रेड वाले ने मान लो 5 सेंटीमीटर करी। तो डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड की आपको डिस्टेंस ट्रेवल पता यहाँ से चल जाएगी। ठीक है, ये सब होने के बाद में आपने आर एफ वैल्यू भी कैलकुलेट कर ली।
फिर आप देखोगे कि कौन सा कंपाउंड ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी। अब ये जो कंपाउंड होते हैं, ये कंपाउंड डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस क्यों ट्रेवल कर रहे हैं, इसका रीज़न क्या है? क्या ये रेड वाला कंपाउंड सबसे कम डिस्टेंस क्यों ट्रेवल करी, फिर ब्लैक वाले ने क्यों करी और ब्लू वाले ने सबसे ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल क्यों करी? तो देखिए कि ये जो कंपाउंड होते हैं, ये जो कंपाउंड या ये जो मिक्सचर लिया था आपने, इस मिक्सचर की एफिनिटी, जिस मिक्सचर की एफिनिटी इस सिलिका जेल या एल्यूमिना ऑक्साइड से जितनी ज़्यादा होगी, एफिनिटी यानी कि उनकी बाइंडिंग कैपेसिटी, बाइंडिंग कैपेसिटी जितनी ज़्यादा होगी, जितना ज़्यादा आपका कंपाउंड आपके सिलिका जेल या ऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स के साथ में बंधा रहेगा, वो उतनी कम डिस्टेंस ट्रेवल कर पाएगा। क्यों कम कर पाएगा? क्योंकि वो उसके साथ ज़्यादा बाइंड हो गया, उनके मॉलिक्यूल्स के साथ ज़्यादा बाइंड हो गया, तो एफिनिटी जितनी ज़्यादा डिस्टेंस उतनी कम ट्रेवल करेगा। लेस, लेस एफिनिटी यानी कि उतनी ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल उसने करी। तो आपको यहाँ से आरएफ की वैल्यू मिल जाएगी। आरएफ की वैल्यू मिलने के बाद में आप आइडेंटिफाई करोगे कि कौन सा कंपाउंड कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है, कौन से कंपाउंड की आरएफ वैल्यू कितनी है, और इस मिक्सचर में जो आपको मिक्सचर दिया गया था उस मिक्सचर में कौन सा कंपाउंड की कैपेबिलिटी कितनी है, मूव करने की कैपेबिलिटी कितनी है, इस जो सिलिका जेल है उसके साथ बाइंडिंग होने की कैपेबिलिटी कितनी है। इसके बाद में ये हो गई हमारी Thin Layer Chromatography की पूरी प्रोसेस, आपको मिल गया रिजल्ट आरएफ वैल्यू के फॉर्म में। इसके बाद में बात आती है कि ये जो Thin Layer Chromatography हमने परफॉर्म की, इसके क्या एप्लीकेशन होते हैं, क्या फ़ायदे हुए, हमको क्या फ़ायदा मिला ये सारी प्रोसेस करने का। तो इसका हमें क्या फ़ायदा मिलता है कि हमें सबसे पहले तो कंपाउंड की एफिनिटी पता चल जाती है कि कोई कंपाउंड कितना कैपेबल है, वो कितनी बाइंडिंग करता है सिलिका जेल के साथ या एल्यूमिनियम ऑक्साइड के साथ, जिसकी वजह से हम बता सकते हैं कि कोई कंपाउंड को अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो उसका केमिकल नेचर क्या होने वाला है। तो ये इसके एप्लीकेशन होते हैं। इसके बाद में और क्या एप्लीकेशन हो सकते हैं, हम किसी भी कंपाउंड्स का जैसे ड्रग हुआ या फिर और अदर मेडिसिन में अगर आप कोई यूज़ कर रहे हो कोई केमिकल, तो उसकी हम कैपेबिलिटी बता पाएंगे, क्योंकि अगर हमें केमिकल कैरेक्टर पता चल गए तो हम उस कंपाउंड्स का पूरा डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, क्योंकि केमिकल कंपाउंड, अगर केमिकल नेचर आपको पता चल गया तो आपको किसी भी कंपाउंड्स के यूजेस पता चल जाएंगे, कोई बेनि-, कितना बेनिफिट रहेगा, कि कोई कंपाउंड हमें कितना यूजफुल हो सकता है, कौन कितना हार्मफुल हो सकता है। तो ये इसके एप्लीकेशन होते हैं। तो इसके एप्लीकेशन में आप लिख सकते हो कि फूड इंडस्ट्री में हम इसका यूज़ कर सकते हैं, कॉस्मेटिक्स में इसका यूज़ कर सकते हैं, मेडिसिनल इंडस्ट्री में इसका यूज़ हम कर सकते हैं। इसके बाद में कोई अगर मेडिसिनल प्लांट है तो उस प्लांट में कौन-कौन से सब्सटेंस या कौन ऐसा कौन सा केमिकल उसमें मौजूद है जो उसके केमिकली नेचर के लिए जिम्मेवार है। तो ये सारी चीज़ें या ये सारे कैरेक्टर इसके एप्लीकेशन हो जाएंगे कि Thin Layer Chromatography से हम ये, ये चीज़ों का आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं, इन चीज़ों का प्यूरिफिकेशन कर सकते हैं, ये चीज़ें हम पता कर सकते हैं। और क्या एडवांटेज होते हैं Thin Layer Chromatography के? Thin Layer Chromatography के ये एडवांटेज होते हैं कि इजीली इसे परफॉर्म किया जा सकता है। जिस तरह से पेपर chromatography परफॉर्म करते हैं हम, इस तरह से Thin Layer Chromatography भी परफॉर्म कर सकते हैं। और क्या इसके एडवांटेज हो सकते हैं, और ये सस्ती भी होती है, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं होती है। फिर और क्या इसके एडवांटेज हो सकते हैं कि इसे हम कहीं पर भी परफॉर्म कर सकते हैं। जिस तरह पेपर chromatography में हमें इलेक्ट्रिसिटी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव एपरेटस की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसमें भी वैसा ही सेम सीन है। लिमिटेशंस क्या हो सकते हैं कि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ये काम नहीं करती, बहुत ज़्यादा जहाँ पर बड़े स्तर का काम करना हो, जहाँ बड़े स्तर पर सेपरेशन करना हो, वहाँ पर हम Thin Layer Chromatography को अप्लाई नहीं कर सकते। प्लस और क्या लिमिटेशन हो सकती है कि इसको परफॉर्म करने के लिए हमें टाइम काफ़ी लगता है, हमें सॉल्यूशन बनाने पड़ते हैं हमें, या फिर अगर हमें स्टेशनरी फेस रेडीमेड नहीं मिली तो हमें स्टेशनरी फेस बनानी पड़ती है, तो ये एक प्रैक्टिकल करने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, तो ये इसकी लिमिटेशन होती है। तो ये था हमारा Thin Layer Chromatography, जिसमें मुझे उम्मीद है कि आपको कंप्लीट एक प्रैक्टिकली समझ में आया होगा कि किस तरह से Thin Layer Chromatography होता है, क्या Principle होता है, क्या-क्या मटेरियल की ज़रूरत लगती है, क्या इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म करने के लिए कौन-कौन सी स्टेप को हमें फॉलो करना पड़ता है, क्या एप्लीकेशन होते हैं, क्या एडवांटेज होते हैं और क्या लिमिटेशन होते हैं। और अगर ये जब आप प्रैक्टिकल आपके कॉलेज आपकी लैब में परफॉर्म करोगे तो वहाँ आपको और ज़्यादा ये क्लियरिफाई हो जाएगा और ज़्यादा आपको मज़ा आने वाला है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो लेक्चर आपको पसंद में आया होगा, आपको समझ में आया होगा इस वीडियो लेक्चर से कि Thin Layer Chromatography कैसी होती है, किस तरह से परफॉर्म करते हैं, क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.